हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश और Delinquent की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Delinquent की मतलब है अपराधी, दोषी। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल,
Provision is made for truant, dependent, neglected and delinquent children.
इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अनुपस्थित, आक्षित, उपेक्षित और अपराधी बच्चों के लिए प्रावधान किया गया है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Such impulse often result in antisocial और Delinquent behaviours. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इस तरह के आवेगों का परिणाम अक्सर असामाजिक या अपराधी व्यवहार होता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। If payment is delinquent late charge are added to the amount due. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है यदि भुगतान बकाया है तो देय राशि में विलंब शुल्क जोड़ दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Are you wondering how to know if you are delinquent on your mortgage. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है क्या आप सोच रहे हैं कि कैसे पता चलेगा कि आप अपने बंधक पर अपराधी हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Delinquent की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ-साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।